मैं डॉक्टर लक्ष्मीन अरैंड प्रवक्ता इतिहास राज के माडल संस्कृति वरिष्ट मादमिक विद्याले ततारपुर इस्त्मुरार रेवाडी हरियाना आज के अपने अध्याय का उपविशे है नवीन धार्मिक परंपराएं जैन धर्म और बोध धर्म के अस्तित्व में आने के बाद उस समय के समाज में अनेक परिवर्तन आये और उन परिवर्तनों के प्रणाम सवरूप नवीन धार्मिक परंपराएं आरंब हुई पूराने के हिंदू धर्म में अनेक प्रमपराओं का आरंब हुआ साथ ही जैन धर्म और बहुत धर्म में भी अनेक नवीन प्रमपराओं का उदे हुआ दोनों धर्म वैसे ही नहीं रहे जैसे उनके परवर्तों ने आरंब किये थे यहनी कि हिंदु ध्रम में भी परिवर्थन आया बहुत धरम और जयन धर्म को देकर अपना स्थित बचाने के लिए उन्होंने भी बहुत से परिवर्थन और शुदार किये। इस तरह से जैन और बहुत धर्म में भी बहुत से परिवर्तन आगे तो उनको देखते हैं पहले देखते हैं बहुत धर्म में आई नए परिवर्तन आप परमप्राएं बहुत धर्म विद्यारतियों दो भागों में बढ़ गया एक था महायान और दूसरा ही नियान बाद में यह बोधों में एक तीसरी साखा भी पड़ने को मिलती है, देखने को मिलती है, वत्रियान वैची वत्रियान साखा मंगोलिया में अस्टी तुम में रही बताते हैं, इस साखा के लोग तांतुरिक विद्दयायों में विश्वास करते थे, ये लोग नसा और मास का शेवन भी करते थे जो महात्मा बुद्ध के विचारों से बिलकुल परे लगते हैं एक तरह से परंतु मानी गई है यह बहुत ध्रम की वज्रियान साखा परंतु यहां हम दोही को पढ़ेंगे महायान और हीनियान हीनियान को थेरवाद भी कहा जाता था यहां हम समझेंगे अंतर करते वे दोनों का अर्थ समझेंगे कि क्या हीनियान है और क्या महायान है हीनियान जो धर्म था या संप्रदाय था यह महात्मा बुद्ध के समय से ही चला रहा था वैसा ही पुरानिक माना गया जबकि महायान परिवर्तन वाधी माने गए है तो बारी बारी से इनको पढ़ते हैं महायान को देखते हैं फिर हिनियान को देखते हैं बुद्ध और बौधी सत्तों की इस्वर के रूप में पूजा होने लगी मात्मा बुद्ध को भगवान मान लिया और बहुत दर्म के जो आरंविक के थेर्वाद वा लोगा क्या मानना है यह कहते हैं कि इसमें बुद्ध को इस्वर नहीं माना गया वो केवले महान पुरुष थे और लोगों को रास्ता दिखाने आये थे परदर्शक गुरू थे महान पुरुष थे भगवान नहीं थे मायान वाले महात्मबुद्ध की मूर्तिया बना कर पूजने लगे ये लोग ऐसा नहीं करते थे ये बुद्ध को उजला हाथी, स्टूप, चैत, वरक्ष के रूप में पूजते थे अब पीछे लेक्चर में पिछले में मैंने बताया था और दिखाया भी था कि किस तरह स्टूप, चैत और वरक्ष की पूजा वो करते थे, परन्तू मूर्ति पूजा नहीं करते थे ये मायान विचारधरा के लोग बुद्ध को मुक्ति दाता मानने लगे बुद्ध की पूजा करेंगे उसकी मूर्ति की पूजा करेंगे तो हमारी मुक्ति हो जाएगी परंतु थेरवाद के या हीनियान के विचारदारा के लोग क्या कहते हैं, कि मुक्ति तो विक्तिकत परियासों से ही मिलेगी, अपने विक्तिकत परियास करने होंगे हमें, उसके लिए तपश्या और अपने चरितर को ठीक करना होगा मायान साखा में बोधी सत ऐसे करणा मही जीव को कहा गया जो अपने उपर पढ़ा कि जो बहुत धर्म के परचारक थे उनको बोधी सत कहा जाता था उनके बारे में लोगों की क्या धारना थी वो पढ़ते हैं ये ऐसे करणा महे जीव को कहा गया जो अपने सत करमों से पुन्य कमाते थे ये अच्छे काम करके खुब पुन्य कमाते थे और उस पुन्य का परियोग भी अपने लिए अपनी भलाई के लिए अपने मौक्ष के लिए ना करके दूसरे के दुखों को दूर करने में लगाते थे, ये महन यान साखा का मानना था, उन्होंने बोधी सत्तों को भगवान के समान माना, ये क्या कहते ही नियान वाले, इसमें बोधी सत्त धर्म परचारक के रूप में ही महतो था, ये महत्मा बुद्ध के आरंविक विचारों का ही परचार करते थे, ना ये अपने को भगव अब विद्यारतियों देखते हैं जैन धर्म की शाखाएं जैन धर्म में समय के साथ अनेक शाखाएं अस्तित्त में आई परंतु 320 पूर्व के आसपास इसमें दो साखाएं बन गई थी एक है दिगंबर और दूसरी स्वेतंबर दोनों आज भी अस्तित्त में हैं दिगंबर इस संपरदाय के विख्षू वस्तर नी पहनते थे ये हर मोसम में नगन रहते थे और कठोर तपश्यास करके सरीर को तपाते थे परंतु आज भी इनमें यही परंपरा है आज भी ये नगनी रहते हैं और अपने सरीर को तपाते हैं श्वेतंबर इस संप्रदाय के भिख्षू स्वेत वस्त धान करते हैं और मौसमा नुकुल वस्तर भी पहन लेते हैं परन्तु दिगेंबर और स्वेतंबर दोनों प्रकार के साध्यों का उद्देश महावीर जैन की शिक्षाओं का परचार करना है। अब पुरानिक हिंदू धर्म के बारे में पड़ते हैं और उसमें क्या-क्या परिवर्तन हुए जैन धरम और बोद धरम के प्रणाव सुरूप हिंदू धरम में भी वैदिक धरम में भी बहुत से परिवर्तनाए। बोट धर्म में जैन धर्म के उदे के बाद हिंदू धर्म में अनेक प्रमपराओं का जन्मुः मायान साखा में जिस तरह से मात्मा बुद को इश्वर माना गया मुक्तिदाता माना गया उसी परकार हिंदू धर्म में वैश्णव वैश्षैव प्रमपरा उबर कर सामने आई इसमें एक विशेश देवता की पूजा को खास महतु दिया जाता था इस प्रकार के अराधना में उपासना और इस्वर के बीच उपासक और इस्वर के बीच कारिस्ता प्रेम और समर्पन का बन जाता था इसे भगती कहते हैं तो आओ पहले पढ़ते हैं वैशनवाद के बारे में इस परंपरा में भगवान विश्णु और उनके दस अवतारों की पूजा की गई है यानि कि भगवान विश्णु ने के दस अवतार हैं इस संपरदाय के दो मुख्य तत्व हैं भगती और अहिंसा देवता के प्रति प्रेम और समर्पन भाव को भगती कहा गया अहिंसा किसी जीव को मारना नहीं ये सिद्धान अहिंसा का है लोगों ने जीव हत्या बंद कर दी और शाका हार को अपनाने लगे इस संपरदाय को सुद्रों सहित सभी वर्णों ने अपनाया राजा महराजाओं और बार से आये अनेक विदेशियों ने भी इस संपरदाय को अपनाया इस संपरदाय में दस अवतार थे इनको देखते हैं कौन-कौन से थे पहला मतश्य अवतार दूसरा कुर्म अवतार तीसरा वरहा अवतार चोथा नर्शिंग अवतार पांचवा वामन अवतार छटा परसूराम अवतार सात्वा राम अवतार आठ्वा कृष्ण अवतार नौवा भूद्ध अवतार और दस्वा कलकी अवतार इस परंपरा में जब भी पृत्वी पर पाप और अत्याचार बढ़ते हैं तो विश्णु भगवान मनुष रूप में अवतार ले करके पृत्वी पर पाप और अत्याचार को खत्म करके धर्म की स्थापना करते हैं ऐसी मानता वैश्ण वाद में है अब इन आवतारों को चितर रूप में आपको दिखाते हैं विद्यारतों द्धान से देखिए पहला मतस्य आवतार जब पूरी पुर्थवी पर पानी ही पानी हो गया परले आने आ गई उसमें कहते हैं कि भगवान ने मतस्य रूप में मचली रूप में उतार लिया, देखो ये मतश्य है, मचली है, और इसने पूरी पुर्थ्वी को और लोगों को अपने उपर बैठा रखा है, देखी उपर वरक्षी भी हैं, जीव भी हैं, मनुष्य भी हैं, देखो ये जानवर बैठे हैं यह मनुष्य बैठे हैं सब को उस परले के पानी से बचा करके मनाली नामक स्थान पर ले आए थे जो मनु का स्थान माना गया भगवान मनु और उनकी परजा को ले के मतश्य अवतार के रूप में भगवान आए कूर्म अवतार के रूप में जब पृतिवर पाप और अत्याचार बहुत बढ़ गया और असुरों और देवताओं में तनाव बढ़ गया उस समय यह देखो कच्वा बनता है कि नहीं देखो विद्यारती पच्वा इस कच्वे की पीठ पर धार्न किया गया और सेशनाग की रस्टी से उसको मतः गया सागर को उससे विश और अमरत निकला जो देवता और असुरों ने प्या देखो यह मतःनी है यह शेशनाग इस पर लिप्टा हुआ है जो रस्टी की रूप में इसको बिलो रहे हैं और समुद्र मं कुंथन हो रहा है देवता और राक्षस खड़े हैं इस चित्र में आप देखे ज्यान से तीसरा अवतार था वरहा अवतार जब पृत्वी रसातल में चली गई बिल्कुल नश्ट हो गई अब तब कहते हैं कि वरहा यह सूर की तरह देखो चेहरा देखे किस तरह का है किस पृत्वी माता उनके आत पर विराजमान है रसातल से निकाल के लाए समुद्र से निकाल कर लाए अब यह समुद्र की ठोरी क्या थी इसके बारे में विद्वान कहते हैं कि वही ब्रमांड में कहीं खो गई पृत्वी उस समय है पृत्वी को सई जगह है सई स्थान पर समुद्री है बहुत विशालकाय। नर्सिंग अवतार यह देखिए हरणा कश्यप ने कहा कि मैं को वरदान था कि मैं अंदर मरू ना भार में मरू आकास में मरू ना पर स्थ्वी पर मरू ऐसा वरदान मागे लिए अप कहा मारे मारना जरूरी था तो भगवान ने नर्सिं हुँ उपर मारा ना नीचे प्रत्वि पर भी नहीं अपनी गोधी में बैठा करके दरवाजंबी पर बैठ करके और उसे आगल ला मनस्प्र्भी ना मार सके तो नर्शिंग यादि सीनके रूप में नर्डुप में और सिंग का चेरह देखिए इस तरह ऐसे नर्शिंग रूप में आये और उन्होंने इनका वद किया तीसरा वामन अवतार जब भली राजा रोए जो बली राजा था असुरों का राजा था और असुरों से मुक्टि दिलानी थी असुरों का पृत्वी पर राज हो गया तो महामन अवतार के रूप में भगवान और राजा बली के पास जाकर दान मांगा वो बहुत छोटे से कद के थे बच्चे की तरह चोटा सा कद था उनका तो जब वो राजा बली के पास गए तो बोला तुझे क्या दान चाहिए हसकर कहने लगेगी बच्चे से उनने का कि मुझे तो ढाई कदम पृत्वी दे दीजि कि आधा कदम और दो मेरे को अभी तो कहते हैं कि बली राजा ने अपने सिर आगे कर दिया और उन्होंने देखुए सिर पर पैर रखा हुआ है इस तरह से इन्होंने भी दान की परंपरा को निभाते वे धाई कदम पृत्वी दी और वामन आउतार की रूप में ऐसा माना जाता है परसु राम अधार जब छत्रियों के अत्याचार बढ़ गए पृत्वी पर और भहुत अत्याचार ही हो गए छत्री ए क्योंकि यही समाज के रक्षक माने गए और यही बख्षक के रूप में जब हो गए तो कहते हैं कि 32 बार परसु रम ने छत्रियों का वध्द उसमें राम के अतार में वे जो जामायन में पड़ते हैं talk about the कृषण के देशसराक्सों के अत्या चार बढ़े चांची को ब्धशन अई ये और ये परवत है जो ओपर ये परवत है इस परवत को भग्वान किर सन्सांड उठा रखा है और नीचे जनता खडिये देखिये एक दूसरे वरणों में घिरना फैल गई तब उस घरना को दूर करने के लिए समाज में एक रूपता स्थापित करने के लिए प्रेम से रहने के लिए बुद्ध ने अवतार लिया और दस्वा अवतार कल की अवतार जो अभी अवत्रित नहीं हुआ है ऐसा माना जाता है जब यह इस तरह का रूप ऐसा कलपना की गई है कलकी भगवान की और ये ब्रहमाजी है इनहीं के दसावतार हमने अभी पढ़े भगवान विश्नु जो चीर सागर में ब्रमाजी नी विश्नु भगवान है जो चीर सागर में सेसनाग की सयापर लेटे हुए है लक्ष्मी पैर को सेव कहा जाता है जो सीव की पूजा करते हैं वो सेव की पूजा किस रूप में करते हैं पूजा लिंग और योनी के रूप में भी करते हैं और मनुष रूप में भी सीव जी को हम पूजते हैं जहां विश्नु को स्रस्टी का पालन हर माना जाता है वहीं सीव को स्रस्टी क करता और थंगारक के रूप में स्विकार किया गया है कुशानों और गुप्त काल में सैव द्रम में आस्था के व्यापक प्रमान मिले हैं दक्षण में शीव भगतों को नेनार कहा जाता है प्यारे विद्यारतों दक्षण बारत में शीव भगतों क्या बोला जाता है नेनार और विश्नु भगतों को अलवार या आगे एक अध्यायमम पढ़ेंगे भी तो शीव भगत नेनार और विश्नु भगत अलवार कहलाते हैं देखो ये भगवान शीव की मूर्थी ऐसे भी पूझते हैं भगवान शीव को हम ये लिंग और योनी की रूप में भी हम शीव को पूजते हैं जल चड़ाते हैं पुराणी कथाओं का अंकन इन मूर्तियों में पुराणी कथाओं बताई गई हैं हिंदु धरम की मूर्तियों का मुक्स्तोत पुराणों में वरनित किस्य कहानिया हैं इसलिए इन मूर्तियों के अध्यान के लिए किस्य कहानियों को जानना ज मकुत्य तो समझ सकते हैं इन कथाओं की विशेषताएं क्या है कई से पहले रचि Wing कहानियों में देवी देवता हृताओं की कहानियां मिलती हैं पुरानें पुरानों की कहानिया लोग कथाएं बन गई क्योंकि शुद्रों को भी पुरानों को सुनने का अधिकार था गांव गांव में ब्रह्मन इन्हें उची आवाज में सुनाया करते थे अब पुराण तो कोई पढ़ तो सकता नहीं था अनपढ़ लोग थे फिर भी शुद्रों को पुराणों का अध्यन करने का या सुनने का अधिकार था किस्टे काहनियों का पर परचार परचार पुजारी व्यापारी सादू संतों के द्वारा भी एक स्थान से दूसे स्थान पर पहुचा दिया जाता था एक उधार्ण देखते हम वासुदेव कृष्ण थे वो मत्रा के देवता थे आरम में मत्रा और द्वारका तक उनके किस्षे थे परच्रित धिर मंदिरे सारे भारत में पूजनी हो गए आज आज हमें पूरे भारत में भगवान किर्ष्ण के मंदिर मिलते हैं मंदिर निर्मान स्थापत्य स्थापत्य क्या होता है विद्यार्थियों स्थापत्य होता है रचना करना महलों की मूर्तियों की यह सब स्थापत्य कला आती ह हिंदों के अराधनास्थल मंदिरों के रूप में विक्षित हुए, अराध देवी देवताओं की मूर्तियां मंदिरों में स्थापित की गई, इतिहासकार मंदिरों का निर्मान काल उसी काल से मानते हैं जिस समय से सांची और सारनात के स्थूप बने कहते हैं तब से मंदिर शुन होए सुरुवाति मंधिनों के उस्थापत की विशेषता एं इस प्रकारती। मंधिनों का प्रारंब कैसे ओता है पहले गरभ ग्रहЕ होता है गरभ ग्रह Εक चित्र में दिखाऊंगा आपको गरभ ग्रह एक चोक और कमरह होता था इस में मूरती होती जाती थी मूर्थी, वो गरब गरे कहला जाता और उसमें धरवाजाता था पुजारी उस से अंदर जाता था कि धिर धिरब गरब गए के ऊपर ओर धाचा बनाया जाना जाने लगा जिसे शीकर कहा गया पी पृनिकर मंदुर के चारों ओर एक विशाल प्रांगण बनाया जाने लगा और उसमें भी अनेक देवी देवताओं की मूरतियां प्रांगण में लगी ने लगी आज भी देखते हैं आप मंदिर के प्रांगण में हम गुशते हैं तो अनेक देवी देवताओं की मूरतियां होती है गुप्तकाल में मंदिर भव और शिलाखंडों से बनाए जाने लगे इनमें उँची-उची दिवारें बहुत उचे तौरण दौर जिने गोपुरम भी कहते थे विशाल सभास्थल बनाए जाने लगे यानि कि बड़े-बड़े धरवाजे उची-उची दिखांगा आगे आपको जिनको गोपरुम कहते थे बड़े-बड़े सभास्थल जहां मीटिंग और धार्मिक आयोजन हो जाएं खूब गने लोगों का और वहाँ पर पानी की विवैस्था की जाने लगी पूरी एक चट्टान को काट करके भी मंदिरों को और मूर्तियों का निर्मान होने लगा आगे दिखाऊंगा मैं आपको यह से चित्र बारबर की पाड़ियां कारलेव नासिक के चैत अजन्ता एलारा की गुफाएं कैलासनात मंदिर उदेगिरी का विश्णु मंदिर महाबल पूर्म के मंदिर अनेक उधारण आज भी हमारे सामने साक्षात हैं जो अभी मैं आपको दिखाऊंगा अब विद्यर्थ आओ भारतिय स्थापत्य को देखते हैं यह देखो यह शिखर कहलाता है इसको विमान भी कहा गया है यह गर्व ग्रह है मंदिर का यह चार दिवारी यह कमरा है यह दरवाजा है दरवाजे से पुझारी अंदर जाता है साथ में ही मिनाक्षी मंदिर मदरुई का गोपुरम है गोपुरम तोड़न द्वारों को में गेट को कहते थे इस मंदिरों के इन तोरण द्वारों पर देवी देवताओं की हजारों मूरतियां बनी हुई है इन पर ये सारी मूरतियां बनी हुई है और हर एक मंजिल भी अंदर पहली दूसरी तीसरी चोती इस तरह से मंजिलों में है उपर तक अंदर अंदर जीना भी होता है इसमें तो इनको गोपुर में यह चट्टाने काट करके मावलीपुरम है तमिलनाडू में जगें जहां पीछे अपने परधानमंत्री मोधी जी और चीन के राश्ट्रती की मुलाकात भी थी उस जगें चट्टानों को काट करके बनाया गया है यह पूरी एक चट्टान रही होगी ऐसे यह पूरी कभी एक चट्टान होगी उस चट्टान को काट काट करके ऐसे यह सुन्दर यह डिजाइन बनाया फिर यह डिजाइन बनाया फिर उसी चट्टान काटके अंदर मंदिर बनाये बरंडे बनाये बरंडा बना हुआ है यह मंदिर बना हुआ है फिर अंदर मूरती भी उसी चट्टा क्यों ही है एक च्टान की अंदर ये हाथ ही उतकीरन कर दिया छोट छोटी मूरतियां देखिए यहां देखें कितने संदर संदर मूरतियां यह उसस चाटानии पिलर भी भी बना दिया इसमें यह च्टान को काट कर बनाये भारज bajत नहीं लाए ये देखे उधे गिरी की पहाड़ियों को काट कर बनाया गया मंदिर देखे ये एक चट्टान दिखाई देर ये विद्यारत ये एक चट्टान रही होगी ये सारी यहां तक उस पूरी चट्टान को काट करके देखो कैसे निर्मान कर रखा है यहां देखो पूरी चटान काट काट करके अंदर कमरे बना दिये गए और मंदिर बना दिया गया है ये देखिए पहाड़ी को काट कर बनाया गया एलोरा का कैलासनात मंदिर ये देखो ये पहाड़ी है इधर देखिए ये एक पहाड़ी थी उपर तक थी उसको काटते वे ले आए उपर से ऐसे नीचे एक तरफ काटते वे ले आए और ऐसे बीच में ये ये मंदिर उकेर दिया ये चार तरफ ये मंदिरों के ये उकेर दिये ठीक है काटते गए नीच से डिजाइनिंग होती थी उन्हीं कारीगरों की कल्पना से ही पत्थर कटता जाता था नीचे की और और उकेरते जाते थे फिर अंदर ही काटकर गर्व ग्रे बना दिया जाता था यह देखिए नासिक में पहाड़ी को काटकर बनाया गया अच्छा है तो पीछे भी देखा थ जैन धर्म के दो प्रणुख संपरदायों का वर्णन करें वैशनों संपरदाय चर्णने क्व्च्वर प्राहे दस अतारों के नाम भी लिखें, सैव संपर्दाय का वर्णन करें, मंदिर स्थापत में निमन का वर्णन करें, गरब गरे क्या होता है, गोपुरम अथवा तोर्णदवार क्या होते हैं, शिखर अथवा विमान किसे कहते हैं, इसी के साथ हमारा वैख्यान समाप्त हो झाल झाल